Hello everyone, welcome back to Saksham family. और इस वीडियो के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले भी Saksham practice set 716 को। और देखिए पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे। हालांकि देखिए आज के क्वेश्चन कुछ ज़्यादा टफ थे नहीं इस पेपर के, बट फिर भी आपकी प्रैक्टिस ही हो जाती है इन सारे क्वेश्चंस के साथ। तो 86 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और क्वेश्चन था आपका कि DQL का आपका पूर्ण रूप क्या होता है, DQL। और देखिए अगर आपके इसके थोड़ा बहुत अगर आपको पता है कि यार DQL होता क्या है तो आप डेफिनेटली इसको डेटा क्वेरी लैंग्वेज इसका आंसर जो मार सकते थे। कैसे? देखो DQL क्या होता है, एक आपके पास DQL basically आपके पास एक प्रोग्राम होता है। अब ये प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, ये बेसिकली एक कमांड ही आप इसे मान के चल सकते हैं कि आपके पास एक कमांड होती है। अब जो बच्चे जो है computer से रिलेटेड कुछ चीज़ें समझता है, प्रोग्रामिंग समझता है, तो वो शायद इस चीज़ को समझ सकता है। अदरवाइज ये थोड़ी समझ में आना थोड़ा ईजी नहीं होता। लेकिन आप इसको ये समझ सकते हैं कि यार आपकी कोई भी जो चीज़ होती है ना वो कहीं ना कहीं डेटाबेस में होती है। कोई भी चीज़ कहाँ पे होती है, कोई भी चीज़ जो होती है वो डेटाबेस में आपके पास होती है। इस डेटाबेस से आपके पास मेन जो जगह होता है, मतलब डेटाबेस से आप तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाया जाता है एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में, एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में डेटाबेस से जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जाती है तो DQL basically उसी में यूज़ किया जाता है। बस आपको ये ध्यान रखना है। ठीक, डेटाबेस से इंफॉर्मेशन उठ के आएगी आप तक एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में, उसी को क्या बोला जाता है, DQL। तो ये बेसिकली क्या है, आपके पास एक प्रोग्राम है जो ये सारा काम करने का, जो ये सारा वर्क करता है। 87 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और computer वायरस क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं भैया। वायरस वायरस के बारे में हमने कई बार जाना है कि जो वायरस होते हैं बेसिकली वो क्या होते हैं, आपके पास प्रोग्राम होते हैं। अब देखो उपयोगी तो नहीं होगा, है ना, ऑब्वियस सी बात है भैया, उपयोग तो होने वाला नहीं है। ये एक विनाशकारी प्रोग्राम होता है। ये क्या करेगा भैया, हमारे पास जो computer के फोल्डर्स होते हैं उन्हें कॉपी करवाएगा। आपका जो कंप्यूटर्स होता है वह हैंग होना स्टार्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें आपके पास डिफरेंट काइंड ऑफ जो हमारे पास फाइल्स होती हैं उनका डुप्लीकेट बनना स्टार्ट हो जाता है। कई बार हमारा computer में डिफरेंट काइंड ऑफ जो वायरसेस होते हैं उनके कॉज से computer में थोड़ी रिस्क वाली प्रॉब्लम भी आ जाती है। आपके जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो भी डिलीट हो जाते हैं। तो बेसिकली ये होता क्या है भैया, प्रोग्राम ही है। ये क्या है, प्रोग्राम ही है। प्रोग्राम बेसिकली क्या है, computer को कुछ चीज़ें समझाई जाती हैं। ऐसा समझाया जाता है भैया इसके पास जो भी फोल्डर्स हैं, इसके पास जो भी डेटा है उस डेटा को डिस्ट्रॉय करना है। तो बेसिकली विनाशकारी प्रोग्राम है, उपयोगी प्रोग्राम नहीं है। जैसे DQL अभी अपन देख रहे थे, DQL वो क्या है, एक आपके पास उपयोगी प्रोग्राम है। जैसे आपके पास गूगल क्रोम है तो आपके पास वेब ब्राउजर है, लेकिन इसके पीछे की भी एक प्रोग्रामिंग है, तो वो भी एक उपयोगी प्रोग्राम आपके लिए हो सकते हैं। ठीक इसी टाइप से आपके पास फायरवॉल होता है। ये फायरवॉल, फायरवॉल, फायर से आप समझ सकते हैं, जैसे फायर मतलब भैया भगाओ इसे बोला, और वॉल मतलब एक दीवार। तो एक दीवार जो होती है जो फायर करने का काम करती है, जो कोई आपके पास वायरस बेसिकली अगर आ जाते हैं तो ये बेसिकली आपके पास computer में ही ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अब एंटीवायरस बहुत रेयर चांसेस होते हैं कोई डलवाता है, अगर कोई बहुत ऐसा टिपिकल वायरस ही हो तो उसके लिए एंटीवायरस वर्क करते हैं, लेकिन फायरवॉल से भी बेसिकली अब आपका काम हो जाता है। ये आपके प्रोटेक्ट करता है computer को वायरसेस से। तो ये क्या है, आपके पास वायरस एक विनाशकारी प्रोग्राम होता है। बाकी इसके लिए आपको कभी कभार एंटीवायरस आपको ध्यान रखना है, कैस्परस्काई कैस्परस्काई मैंने हिंदी में लिख दिया कैस्परस्काई, एक आपको ध्यान रखना, एक नॉर्टन, नॉर्टन, ये सारे के सारे आपके पास क्या हैं, ये आपके पास एंटीवायरसेस होते हैं। अवास्ट वगैरह ये भी आपने नाम सुना होगा, ये आपके पास क्या है, ये सारे एंटीवायरसेस के नाम हैं, ठीक। एंटीवायरस मतलब ये आपको वायरसेस को डिस्ट्रॉय करने का काम आएगा, वायरस को रिमूव करने के बेसिकली काम आता है, प्रोटेक्ट करता है कैस्परस्काई, नॉर्टन और आपके पास अवास्ट। निम्न में से कौन सा एक हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? हार्डवेयर आप सभी लोग जानते होंगे जिन्हें आप क्या कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। ये हार्डवेयर होता है जिन्हें टच कर सकते हैं। एक आपके पास सॉफ्टवेयर्स आते हैं जिन्हें आप टच नहीं कर सकते। अब अगर आप ध्यान देंगे चुंबकीय टेप, तो ये आपके पास क्या होते हैं, पुराने जमाने वाली कैसेट अगर आपने देखी होगी कुछ इस टाइप से, ये ऐसे कुछ कैसेट्स होती थी और इनमें आपके पास ब्लैक ब्लैक टाइप की एक रील्स टाइप की बेसिकली इसके अंदर होती थी, वही आपके पास क्या है चुंबकीय टेप है, जिसमें आपके पास बेसिकली क्या होता था, इन्फॉर्मेशन आपके पास यहाँ पे सेव होती थी। देखा होगा ना पुराने जमाने में जो गाने वाने होते थे कैसेट्स, वही बेसिकली चुंबकीय टेप से मतलब है इसका, ठीक है। प्रिंटर आप सभी लोग जानते हैं यार, ये भी आपके पास के हार्डवेयर है, टच आप कर सकते हैं। C R T, C R T आपको पता होगा, C R T cathode rays tube, पुराने ज़माने के जो टीवी वगैरह थे या फिर आपके पास कंप्यूटर्स बेसिकली जो होते हैं उनमें सी आर टी बेसिकली होता था, कुछ इस टाइप से ये ऐसा होता था ये वाला, ठीक है। और ये बेसिकली आपके पास यहाँ पे स्क्रीन हो जाती है, तो इस टाइप से पीछे जो आपने देखा होगा ये सी आर टी ही है, क्लियर। तो यहाँ पे देखिए ये सारा का सारा आपके पास क्या है, ये हार्डवेयर का पार्ट है। असेंबलर क्या होता है, असेंबलर बेसिकली एक प्रोग्राम ही है जो आपका हाई लेवल लैंग्वेज से आपका मशीन लैंग्वेज में बेसिकली कन्वर्ट करने का काम करता है आपका असेंबलर, ठीक। तो बेसिकली ये क्या है, आपके पास एक हार्डवेयर ना होकर ये सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल्स आपके पास हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, स्मृति आंकड़ों की स्थिति को विशेष रूप से व्यक्त करने का साधन क्या है। तो कोई भी आपके पास जो डेटा होता है उस डेटा का जो आपके पास स्थिति है यानी लोकेशन है, ये कौन बताता है भैया आपके पास ये पता होता है, ये एड्रेस होता है, है ना। कोई भी आपके पास जहाँ आप रहते हो उसकी लोकेशन कैसे पता चलती है, आपका कोई पर्टिकुलर एड्रेस होता है ना, उससे तो आपको ये पता चल पाता है। तो इसी टाइप से जहाँ पे आपका डेटा सेव होता है वहाँ पे उसको बोला जाता है एड्रेस या पता। 90 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और इसमें सुमेलित कौन सा नहीं है। तो अगर आप ध्यान देंगे जो एडोब होता है ये आपके पास क्या है, एक प्रोग्राम है, एक सॉफ्टवेयर है एडोब, ठीक। तो यहाँ पे पीडीएफ फाइल वगैरह आपने देखी होगी, वो इसी के थ्रू आपके बनाई जाती है। तो ये हार्डवेयर नहीं है, ठीक है, तो ये आपके पास गलत हो जाता है। बाकी वाई के computer Y two के, ठीक, ये भी आपके पास क्या है, एक ये वायरस टाइप में ही है। और मैं कह सकता हूँ कि जब साल 1999 था, 1999 के बाद आपके पास आना था 2000, लेकिन computer में सारे दुनिया के जितने भी कंप्यूटर्स थे उसमें ये कुछ प्रॉब्लम आ गई थी कि वो 1999 ना दिखा के यहाँ पे दिखा रहा था ये 1900, ठीक है, मतलब आप इतने पीछे चले गए थे। तो computer के अंदर जितना भी इंफॉर्मेशन होती है, जहाँ पे आपके डेट वगैरह होती है, तो वो सारी की सारी चेंज हो गई थी इस टाइम पे। तो ये जो प्रॉब्लम थी इसी को हमने वाई टू के नाम दिया था कि जो कंप्यूटर्स थे उसमें जो टाइमिंग थी या जो डेट आप दिखा रहा था, वो ईयर जो दिखा रहा था उन्नीस सौ निन्यानवे ने दिखा के वो 2000 उसको दिखाना चाहिए था। जैसे उन्नीस सौ निन्यानवे इकतीस दिसंबर, उन्नीस सौ तक दिखाना था ना इसने, इसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद जैसे एक तारीख आएगी तो ये फिर 2000 में आ जाएगा, है ना। लेकिन ये ऐसा नहीं हो पा रहा था, ऐसे प्रॉब्लम मतलब ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स computer शो कर रहे थे। तो यही जो प्रॉब्लम थी वहाँ पे वाई टू के नाम इन्होंने दे दिया था, के मतलब थाउजेंड से मतलब है, टू मतलब टू थाउजेंड से मतलब है। क्लियर होगी बात। वाई मतलब ईयर से यहाँ पे बेसिकली मतलब हो जाता है। बाकी आवाज़ का प्रदूषण आप सभी लोग जानते होंगे, हम इसको डीबी में चेक करते हैं, ठीक है। ध्वनि को मेजर करने के लिए डीबी होता है। तो ये बाकी सारी चीज़ें सही है, एडोब यहाँ पे क्या हो जाता है, सुमेलित नहीं है। 91 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, जरा क्वेश्चन थोड़ा आ, देखते इसको क्या करना है। हमेशा मैंने आपको कहा है कि यार क्वेश्चन देखिए जब जब आपको ऐसे बड़े नंबर्स दिखते हैं तो आपको डिफरेंस से लेके चलना है। जैसे 15 एंड 20 के बीच में अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पे आपको कितने का मिलेगा, 5 का आपको यहाँ पे डिफरेंस मिलने वाला है। 20 एंड 32 के बीच में जो डिफरेंस मिलेगा आपको यहाँ पे मिलेगा आपको 12 का डिफरेंस। फिर इसी टाइप से आपको यहाँ पे जो डिफरेंस मिल रहा है 32 और 62 के बीच में आपको मिलेगा यहाँ पे 30 का डिफरेंस। क्लियर है बात। तो कुछ कुछ आपको बेसिकली यहाँ पे ये मिल रहा है, बाकी आप लोग देख सकते हैं एट में से टू माइनस करोगे तो सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। इसी टाइप से आप इससे इसे माइनस करोगे एट माइनस एट जीरो हो जाता है और यहाँ पे आपके पास कितना आ जाएगा ये थर्टी, अगर मैं गलत नहीं कर रहा हूँ थ्री आ जाएगा तो वन थर्टी। तो कुछ आपके पास ये यहाँ पे बन रहा है। अब आपको कोशिश करनी इन सारी चीज़ों को बनाने की, आप इसको कैसे बना सकते हैं। जैसे अब आपके पास जैसे ये फाइव है तो ये जो फाइव है आप इसको लिखना है फाइव को टू का स्क्वायर प्लस वन, तो टू का स्क्वायर प्लस वन आपके पास फाइव मिलता है। इसी टाइप से यहाँ पे ट्वेल्व है तो आप इसको लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री लिख सकते हैं आप, तो ये बनेगा आपको ट्वेल्व, ठीक। फिर ये थर्टी है आपके पास तो आप इसको लिख सकते हैं फाइव का स्क्वायर प्लस फाइव और आपको मिलेगा यहाँ पे थर्टी, ठीक। फिर यहाँ पे फिफ्टी सिक्स है। अब देखो यहाँ पे क्या बनना है, पहले टू थ्री फाइव और अब यहाँ पे कितना बन जाएगा आपके पास, सिक्स से बनेगा, नहीं बनेगा सिक्स से, सेवन से आप लिख चल सकते हैं, सेवन का स्क्वायर मिलेगा यहाँ पे फिफ्टी नाइन और यहाँ पे आपके पास मिलेगा सेवन, आपको मिलेगा यहाँ पे फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ पे वन थर्टी फाइव सेवन और इलेवन से आ जाएगा यहाँ पे, हाँ जी यहाँ पे इलेवन से आ जाएगा। तो मतलब बेसिकली ये सारे प्राइम नंबर हैं टू थ्री फाइव सेवन, तो इलेवन का स्क्वायर प्लस अगर आप कर रहे हैं यहाँ पे नाइन, तो अब आपको यहाँ पे क्या मिलने वाला है, यहाँ पे मिलेगा आपको वन थर्टी। तो देखो यहाँ पे एक प्राइम नंबर है, टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, इलेवन हो गया, यानी इसका मतलब यहाँ पे कुछ क्या आने वाला है, यहाँ पे आएगा आपके पास ये वन थर्टी बन गया ना, तो यहाँ पे अब आएगा तेरह का स्क्वायर, ठीक है, तेरह का स्क्वायर प्लस अब ये नाइन था तो देखो one three five seven nine, अब आपके पास यहाँ पे आएगा इलेवन और इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, देखिए वन सिक्सटी नाइन प्लस इलेवन आप कर सकते हैं, जीरो आएगा, सेवन आ जाएगा और आपके पास यहाँ पे कितना आएगा वन सेवेंटी, ठीक। तो यहाँ पे बेसिकली कितना आ रहा है, ये आ रहा है वन सेवेंटी।
अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ठीक है, गलती तो नहीं हो रही है यहाँ पे, 169 0 हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, और ये ठीक चल रहा है 170। अब इसमें क्या करेंगे आप, अब आप क्या करेंगे कि यहाँ पे आपको एक ऐसा नंबर लिखना पड़ेगा सो दैट कि जो उसका डिफरेंस है 170 आए। तो अगर मैं यहाँ पे 428 लिख दूँ तो 428 से अगर आप इसे माइनस करते हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पे आ, कितना मिल जाएगा आपको यहाँ पे 170 बेसिकली आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो आई होप कि ये सही है। 428 से देख लो यहाँ पे two four, two four eight, two four, two four, two four eight को माइनस करना है ना, तो ये ज़ीरो आ जाएगा आपके पास यहाँ पे, ये आपके पास 8 आ जाएगा, और यहाँ पे आपके पास जो बनेगा वो मिलेगा 180, तो 180 आना चाहिए। तो ये तो गड़बड़ आ रही है कुछ, nine plus one six plus one seven और वन, वन सेवेंटी नाइन, शायद मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ यहाँ पे हो रही है। 10, हाँ ओके, यहाँ पे 8 आएगा ना, ठीक है, ये 180 आ रहा है ना, तो ठीक है, तो मतलब यहाँ पे 428 बेसिकली आपका यहाँ पर आंसर आ जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि भैया आपको ये बात समझ में आई होगी। तो इस टाइप से जो है आपको ये सॉल्व करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, A E H N B G K R. तो यहाँ पे देखिएगा ए के बाद आपके पास क्या आ रहा है, बी आ रहा है, ठीक। ई के बाद आप ध्यान देंगे तो ई के बाद आप यहाँ पे एफ छोड़ेंगे, मतलब यहाँ पे ई के बाद एफ आएगा, फिर उसके बाद जी आता है। फिर आप यहाँ पे ध्यान देंगे एच के बाद आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पे आई और जे आएंगे, फिर आपके पास आएगा के। यानी मैं लिख सकता हूँ कि यार डी के बाद आपके पास क्या आने वाला है, डायरेक्टली डी के बाद क्या आएगा ई, एफ के बाद क्या आएगा जी छोड़ो, फिर आपके पास आएगा एच, फिर जी के बाद आपके पास क्या आएगा एच और आई, फिर आएगा आपके पास जे। यानी आपके पास पहला वाला जो है इसका आंसर बन जाता है, बाकी और को चेक करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। 93 क्वेश्चन की तरफ, और आपको बताना था यहाँ पे भिन्न समूह इसमें कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे ये कुछ ऐसे कुछ टाइप का बन रहा है, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ठीक। यहाँ पे ई आ जाएगा, फिर आप इसको ऐसे चलते जाएंगे और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा कहीं एम और नीचे आ जाएगा एन, ठीक। फिर यहाँ पे आपके पास आएगा वी डब्ल्यू एक्स वाई और जेड। अगर आप चीज़ ध्यान देंगे, ध्यान ही देंगे, देखो यहाँ पे ई और वी बन रहा है, ठीक है, मतलब एक दूसरे के जो अपोजिट आ रहे हैं, तो ये वाला तो एक दूसरे के अपोजिट आ रहा है। देखो एम और एन यहाँ पे भी एक दूसरे के यहाँ पे क्या आ रहे हैं, ये अपोजिट बेसिकली यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे, यहाँ पे आएगा पहले एल, यहाँ पे एम आ गया, एन आ गया, यहाँ पे आएगा ओ, तो यानी ये भी एक दूसरे के यहाँ पे क्या है, अपोजिट है। तो यहाँ पे ये जो सारे के सारे एक दूसरे के अपोजिट हैं, ये भी अपोजिट है, ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, लेकिन पी और टी आपके अपोजिट नहीं आएंगे, नहीं आएंगे ना, क्योंकि यहाँ पे देखो एम एन ओ, यहाँ पे पी, पी और टी यहीं आगे पीछे कहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये इधर आएंगे, तो ये एक दूसरे के बैकवर्ड नहीं आ रहे, इसलिए यहाँ पे ये सबसे डिफरेंट हो जाता है। 94 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और इस क्वेश्चन में क्या था, कि जैसे आ, जैसे आपके पास ये पूर्व दिशा है ना, जैसे जैसे बोल रहा है क्वेश्चन आप उसकी तरफ चलते जाइए। पूर्व में एक किलोमीटर चलना है, इट मीन्स वन ईस्ट लिखो, बहुत सिंपल तरीका बताता हूँ इन सारी चीज़ों को करने के लिए। फिर वो दक्षिण की ओर मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है, यानी दक्षिण को क्या मान रहे हैं हम कि भैया ईस्ट से दक्षिण की तरफ जाना है, यानी माइनस करना पड़ेगा, इसे कितना करना पड़ेगा, फाइव साउथ करना पड़ेगा। मैंने हमेशा बताया है भैया ये वाले जो साइड होगी पॉजिटिव लेंगे, ये नेगेटिव लेंगे, ये पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा, फाइव साउथ हो जाएगा। पुनः पूर्व की ओर मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, यानी फिर से पूर्व की ओर जा रहा है, यानी प्लस अपने को करना पड़ेगा टू ईस्ट। इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है, यानी अब ऊपर की तरफ जाना है, प्लस नाइन आप इसमें लिख सकते हैं, क्या नॉर्थ की तरफ जाना है तो आप नौ लिख सकते हैं। क्लियर है बात। अब कनेक्शन क्या बनता है भैया, ईस्ट आ, देखो नॉर्थ और साउथ के बीच में कनेक्शन बनेगा हमेशा, और ईस्ट और ईस्ट के बीच में आप कनेक्शन बना सकते हैं। टू प्लस वन ये आपके पास आ जाएगा थ्री ईस्ट, है ना, और यहाँ पे five south plus nine north, तो यहाँ पे आपका होगा प्लस फोर नॉर्थ बेसिकली ये आपके पास आ जाता है। अब देखो ईस्ट और नॉर्थ के बीच में कभी कनेक्शन नहीं बनता है, तो ऐसे केस में आपके पास क्या करना है, ऐसे केस में आपको डायरेक्टली इनका करना है स्क्वायर, यानी थ्री थ्री का स्क्वायर कितना हो जाता है नाइन, फोर का स्क्वायर हो जाता है आपके पास ट्वेंटी, सॉरी सिक्सटीन, और सिक्सटीन प्लस नाइन आपके पास आ जाता है ट्वेंटी फाइव, और इसका रूट ले लेना, इसका रूट ले लो और आंसर आपके पास आएगा फाइव, तो five is the right answer. तो जब भी आपके पास इस टाइप के क्वेश्चंस आए और आपके पास जो है आ, कटे ना, कटे ना का मतलब कि कहीं डिवाइड डिवाइड कुछ नहीं हो रहा है, तो उस केस में आप डायरेक्टली ऐसा कुछ कर सकते हैं, आपका आंसर इसी टाइप से आएगा। क्वेश्चन नंबर 95 की तरफ चलेंगे और एक सौ पचास रुपये प्रति दर्जन की दर से संतरे बेचने पर सस्य को इसमें बना लेना, इसको 25% की हानि होती है। अगर इसको 25% का लाभ अगर उसे कमाना है तो संतरे को उसे कितने पे बेचना चाहिए? तो देखिए कभी भी कोई भी लाभ होता है, हानि होती है, वो आपका कॉस्ट प्राइस पे होती है, क्रय मूल्य पे होती है, यानी जिस पे जिस व्यक्ति ने जो चीज़ ली है उसी पे हानि होगी, उसी पे लाभ होगा। तो इसने एक सौ पचास रुपए में संतरे बेचे तो इसको 25% की हानि, यानी मैं कह सकता हूँ यार अगर मैं एक्स से डेढ़ सौ माइनस कर दूं जितने भी इसने बेचा और हानि हो रही है इससे 25% की, अब किसमें होगी, एक्स का 25% होगा, यानी एक्स मल्टीप्लाई 25 बाई हंड्रेड, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें किसी को। यहाँ पे आप डायरेक्ट इससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं हंड्रेड एक्स माइनस पंद्रह सौ। देखो अब अलग अलग तरीके हैं, आप अपने तरीके से इसे करते रहिएगा, ट्वेंटी फाइव एक्स आ जाएगा। और जब आप यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो सेवेंटी फाइव एक्स आ जाएगा और फिफ्टीन हंड्रेड अपॉन में सेवेंटी फाइव, यानी आपके पास आ जाएगा यहाँ पे दो सौ। क्लियर हुई बात? यानी जो क्रय मूल्य रहा होगा वो कोई चीज़ जो थी वो दो सौ रुपए की थी। अब अगर इसको 25% का अगर इसको लाभ कमाना है तो 200 का 25% निकालना पड़ेगा और ये 50 आ जाएगा, यानी 250 बेसिकली इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है ना, समझ में आ रही बात? अगर किसी को 25% का लाभ कमाना है भाई तो इसका 25% निकालना पड़ेगा 200 का, तो 200 का 25% क्या कितना होता है, 200 गुणा पच्चीस बटे सौ, दो सौ ये कट गया और आपके पास मिला यहाँ पे 50, तो यानी आपके पास क्या आएगा यहाँ पे, तो इसको संतरे को किस दर से बेचना चाहिए, तो ऑब्वियस सी बात है ना यार, कोई चीज़ 200 की थी पहले, अगर उसे 25% का लाभ चाहिए तो उसको 250 रुपये में बेचना पड़ेगा। क्लियर है बात? तो इस टाइप से बेसिकली इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आएगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
रेशमा अपनी संपत्ति का एक चौथाई एक धर्मार्थ संगठन को देती है और बची हुई संपत्ति अपने तीन बच्चों में बराबर बांटती है। अब देखो ऐसे क्वेश्चन में क्या कहना है, ऐसे क्वेश्चन में सिंपली आप क्या कर सकते हैं कि माना मैंने कह दिया लेट जो उसकी एक, मैं कहूँगा देखो 96 क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि रेशमा की एक संपत्ति है और वो एक चौथाई क्या करती है, धर्मार्थ संगठन को देती है। तो मैंने कहा यार लेट से उसकी जो संपत्ति थी, माना उसकी जो संपत्ति है वो एक्स है, मतलब कितनी भी हो सकती है। अब उसने क्या कहा कि अपनी एक चौथाई जो संपत्ति है उसकी वो संग, आ, किसी संगठन को देती है और बची हुई संपत्ति अपने तीन बच्चों में बराबर बांटती है। तो देखो ना उसकी लेट से संपत्ति एक्स है, एक्स का मतलब कुछ भी हो सकता है, 100, 200, 300, कितने भी करोड़ की हो सकती है। तो अब मुझे एक चौथाई देनी है तो एक्स में से थ्री बाई एक चौथाई देना है ना, तो वन बाई फोर मुझे माइनस करना पड़ेगा और यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री एक्स बाई फोर, मतलब अब उसके पास कितनी संपत्ति बची होगी। अब उसके बाद थ्री एक्स बाई फोर उसके पास संपत्ति बची, तो उसने कहा बाकी की जो बची हुई संपत्ति अपने तीन बच्चों में बराबर बांटती है। तो तीन बच्चों में जो बचा है ये थ्री एक्स बाई फोर, तो तीन बच्चों में बांटने का मतलब three x by four upon three करना पड़ेगा इसे, सीधी सी बात है, ये लोग सभी लोग जानते होंगे। और कैसे सॉल्व होता है ये थ्री एक्स अपॉन में आपके पास ट्वेल्व आ जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी ये आपके पास क्या आ रहा है एक्स बाई फोर। और एक्स बाई फोर का मतलब क्या है कि यार एक्स बाई फोर का मतलब हो गया कि ये एक चौथाई, एक चौथाई मिलने वाला भाग है उसके किसका, ये one by four of x भाग है प्रत्येक बच्चे के लिए। तो यहाँ पे एक चौथाई बेसिकली क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाता है। ठीक है, तो लगता नहीं है मुझे कि शायद इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, इस टाइप से आप इसको कर सकते थे। अब ये क्वेश्चन जो है, जब भी आपको ऐसे कुछ क्वेश्चन मिल जाए और टोटल जब भी निकालना होता है, टोटल बराबर होता है left plus right minus one. आपको पता है कि यार कोई लड़की है वो सातवां है बाएं से और दाएं किनारे से चौदहवां है, तो मतलब सिंपल सा बात है, बाएं से आपके पास हो गया सात प्लस चौदह माइनस वन और चौदह सात इक्कीस है ना, और इक्कीस में से अगर आप वन माइनस करते हैं तो आपको मिलेगा ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी इसका आंसर हो जाता है। नाइनटीन क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और दो प्राकृतिक संख्याएं कौन सी हैं जिनका गुणनफल चौबीस सौ और वर्गों का योग बावन सौ है। क्या बोल रहा है ये कि दो प्राकृतिक संख्याएं हैं, गुणनफल कितना है उनका चौबीस सौ। ठीक, तो देखो यहाँ पे बारह दूना चौबीस, हाँ बिल्कुल ये चौबीस सौ इसका गुणनफल बन रहा है, बन रहा है ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके चौबीस सौ आना चाहिए, आ रहा है। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर ये भी बन रहा है। देखो ये तो गुणनफल नहीं आ सकता तो मतलब ये कभी आंसर नहीं हो सकता है। लेकिन इसने क्या कहा कि उनके वर्गों का योग बावन सौ भी होना चाहिए। जैसे देखो इसको करो जैसे, तो यहाँ पे 60 मल्टीप्लाई जब आप 40 करेंगे तो आपको मिलेगा 2400। तो मतलब पहला तो वेरीफाई हो गया कि भैया जो दो प्राकृतिक संख्या है उनका जो गुणनफल है वह 2400 है, बिल्कुल सही बात है। उनके वर्गों का योग क्या है बावन सौ। वर्गों का योग बोले तो 60 का वर्ग कितना हो जाएगा 3600 हो जाएगा, सीधी सी बात है। और यहाँ पे जो 40 है उसका वर्ग कितना हो जाएगा 1600 हो जाएगा, सीधी सी बात है। इसका वर्गों का योग करना था तो इसको योग करना है तो मतलब 3600 प्लस 16 करना पड़ेगा और आपके पास मिलेगा यहाँ पे आ, कितना मिलेगा यहाँ पे आपको बावन सौ। तो मतलब ये वाला जो आंसर है वो बिल्कुल आपके पास सही आ रहा है। बाकी अगर आप इसे करेंगे बारह बारह की एक सौ चौवालीस, यहाँ पे आपके पास कितना मिलेगा डबल जीरो प्लस आपके पास चार सौ, तो ये तो बावन सौ नहीं आएगा ना भाई, तो ये वाले आंसर नहीं हो सकते हैं। तो सिंपल तरीका, इनका अपन को क्या करना था, मल्टीप्लाई करना था, स्क्वायर करना था, ऐड करना था और बावन सौ आंसर आ जाता। बहुत ईजी है। 99 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और इस क्वेश्चन में बोला गया है कि यार आपके पास एक नंबर है और कभी अगर आपने क्या करते हैं कि क्या अपन इसमें जोड़ें कि आपको जो मिले वो तैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो जाए। अब देखो कभी भी आपको ऐसे क्वेश्चन मिलते ही हैं, कई बार आ जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आपको सिंपल करना क्या है कि 33 से आपको डिवाइड करना है डायरेक्टली 2105 को। या तो आपके पास तरीका ये है कि यहाँ पे ऐड करके चेक करते रहो, है ना, कि जैसे 2105 में आपने पहले प्लस पाँच को ऐड किया, फिर तैंतीस से डिवाइड करो क्या हो रहा है या नहीं हो रहा है, फिर चार को इसके साथ ऐड करो, फिर तैंतीस से डिवाइड करो, फिर चेक करो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। लेकिन जैसे यहाँ पे कभी क्वेश्चन लेंदी हो गया तो उस केस में आपको ऐसे करना है, डिवाइड करना है। थर्टी से डिवाइड करेंगे तो आपको यहाँ पे सिक्स टाइम्स कितना आ जाएगा, ये सिक्स थ्री ज़ा छः तीन अठारह हो जाएगा, ये उन्नीस आएगा, यानी वन नाइन्टी एट आ गया। यहाँ पे आपके पास मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव और आपके पास यहाँ पे मिलेगा नाइन टाइम्स और आपको मिलेगा यहाँ पे नाइन, नाइन टाइम्स नहीं, यहाँ पे थ्री टाइम्स आएगा ना, ये ये हो जाएगा आपके पास नाइन्टी नाइन और यहाँ पे आपको मिलेगा कितना, फाइव माइनस सिक्स हो जाएगा और टू हो जाएगा, यानी ट्वेंटी सिक्स मिल रहा है। अब देखो जब भी क्या बोला जाए कि क्या जोड़ना है, ऐसा बोला ना कौन सी संख्या जोड़ा जाए, तब तब आप क्या करेंगे, तैंतीस से इस वाले से आप शेष को घटा देंगे और आपको मिलेगा यहाँ पे सात। तो मतलब आपके पास जो आंसर आएगा यहाँ पे सात आएगा, यानी 2105 में अगर आप सात ऐड करते हैं तो जो भी बनेगा उसमें इक्कीस बारह आएगा, वो तैंतीस से पूर्णतः डिवाइड आपका हो जाएगा। और अगर ये जोड़ना ना बोला, अगर ये बोलता कि क्या घटाया जाए, तो फिर आपके पास क्या होता, फिर ये शेषफल नहीं होता, ठीक है, मतलब फिर आंसर मतलब ऐसे शेषफल में नहीं आता आपके पास। चलो खैर, तो अभी के लिए कुछ आपको इस टाइप से ये क्वेश्चन सॉल्व करना था। आज का लास्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो कभी भी आप कुछ चीजें चेक करोगे ना, यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे 44 से 37 माइनस करेंगे आप तो आपको मिलेगा सात, और सात का स्क्वायर कितना होता है आपके पास 49, क्लियर। इसी टाइप से आप यहाँ पे अट्ठावन से तिरपन जब माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा 5 और मल्टीप्लाई सात करेंगे तो आपको मिलेगा 35, ठीक है। मतलब यहाँ पे इस चीज को समझना, इनको जब आप क्या कर रहे हैं डिफरेंस चेक कर रहे हैं तो आपको मिलेगा यहाँ पे सात और मल्टीप्लाई आपने सात किया तब आपको 49 मिला है। इसी टाइप से आप क्या करेंगे 52 और आपके पास जो ये 41 है, इन दोनों का जब डिफरेंस देखेंगे ना आप बावन माइनस फोर्टी वन तो आपको मिलेगा यहाँ पे 11 और 11 फिर मल्टीप्लाई सात करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे इस वाली पोजीशन में 77। तो मतलब यहाँ पे 77 बेसिकली इसका आंसर आना चाहिए। बहुत आसान था, इस टाइप से आप इस चीज़ को कर सकते थे। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.